knowledgewithkiran में। आज हम यहाँ CTET EVS के टॉप 15 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और कॉन्सेप्ट को भी समझेंगे। अभी आपका exam जल्द ही होने वाला है, तो आप जितना प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे आपके लिए उतना ही अच्छा होगा। यह हमारा EVS का दूसरा प्रैक्टिस सेट है। इससे पहले हमने एक सेट सॉल्व किया है, यदि आपने उसे नहीं देखा तो आप उसे देखिए क्योंकि वह आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल रहेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करेंगे बिना देरी किए।
यहाँ पे हमारा आज का पहला सवाल है, पर्यावरण अध्ययन की प्रकृति निम्नलिखित का समर्थन नहीं करती है। इसका मतलब यहाँ पे जो पूछा गया है आपको यहाँ पे ध्यान देना होगा, यहाँ पे पूछा है समर्थन नहीं करती है। आइए ऑप्शन देखेंगे, बच्चे कम गलतियाँ करें, बच्चों को करके सीखने का अवसर मिले, बच्चे बहुत से प्रश्न पूछें, या फिर बच्चों को खोज करने के लिए पर्याप्त स्थान मिले। यहाँ पे देखिए हमारे EVS में जो बच्चों को खोज करने का स्थान मिले ये बोला गया है, क्योंकि वो खोज करेंगे अच्छे तरीके से सीखेंगे। बच्चे बहुत से प्रश्न पूछे ये भी बोला गया है। सवाल जवाब को पॉजिटिव माना गया है, वह सवाल जवाब जितना करेंगे उतना सीखेंगे। आगे है बच्चों को करके सीखने का अवसर मिले, लर्निंग बाय डूइंग, ये तो आपको मालूम ही है, एनसीएफ ने भी बोला है कि बच्चे करेंगे और अच्छे वे में सीखेंगे। तो लेकिन यहाँ पे जो पहला ऑप्शन है बच्चे कम गलतियाँ करें, ऐसा कहीं नहीं बोला गया है। क्यों बोला गया है? बच-, बच्चे अपने जो गलती है उसे सीखेंगे और आगे बढ़ेंगे, तो गलती करना भी जरूरी है उनको सीखने के लिए। यहाँ पे हमारा आंसर होगा ए। हमारा दूसरा सवाल है, पर्यावरण अध्ययन की अंत विषय प्रकृति पर्यावरणीय मुद्दों को द्वारा संबोधित करती है, यानी पर्यावरणीय मुद्दों को डैश के द्वारा संबोधित करती है। यहाँ पे ऑप्शन देखिए, पहला है विज्ञान और सामाजिक विज्ञान की विषय वस्तु और पद्धति के प्रयोग, या फिर सामाजिक विज्ञान और पर्यावरण शिक्षा की विषय वस्तु और पद्धति के प्रयोग, विज्ञान की विषय वस्तु और पद्धति के प्रयोग, या फिर विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और पर्यावरण शिक्षा की विषय वस्तु और पद्धति के प्रयोग। यहाँ पे प्रयोग होगा। यहाँ पे देखिए हमारा EVS जो है किन किन विषयों को लेके बना है, आपको मालूम है? बना है विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और पर्यावरण। हमारे EVS में ये सभी विषय समाहित है, इसलिए हमारा जवाब होगा डी। हमारा तीसरा सवाल है, दिए गए प्रश्नों को ध्यान से पढ़िए। क्या घर या स्कूल के आसपास जानवर देखे हैं जिनके छोटे बच्चे हैं? अपने नोटबुक में उनके नाम लिखिए। यहाँ पे टीचर बच्चों को बोल रहा है क्या उन्होंने अपने घर के आसपास छोटे जानवर और उनके बच्चे देखे हैं? अपने नोटबुक में उनके नाम लिखिए। इस प्रश्न के माध्यम से किस प्रकार के कौशल का आकलन किया गया है? यहाँ पे हमें बोलना है कि इस प्रश्न के माध्यम से किस प्रकार के कौशल का आकलन किया गया है। आइए अब हम देखेंगे। पहला है वर्गीकरण एवं चर्चा। यहाँ पे देखिए किसी प्रकार का वर्गीकरण और चर्चा नहीं हुआ है, ना ही कोई क्लासिफिकेशन है, ना ही डिस्कस है।
दूसरा देखिए, परिकल्पना या प्रयोग करना, यहाँ पे बच्चा कोई प्रयोग नहीं कर रहा। न्याय के लिए सरोकार, ये बिल्कुल भी नहीं है। आखिरी ऑप्शन में है अवलोकन और यहाँ पे होगा और, अवलोकन और रिकॉर्डिंग। यहाँ पे देखिए बच्चा पहले ऑब्जर्व करेगा जानवर है कि नहीं देखेगा, उसके बाद उनको नोटबुक में रिकॉर्ड करेगा। इसीलिए यहाँ पे हमारा सही जवाब होगा ऑप्शन डी, बच्चा यहाँ पे अवलोकन करेगा और रिकॉर्डिंग करेगा। आगे देखिए हमारा अगला सवाल है, प्रयोग करना आकलन का एक संकेतक है। प्रयोग करना क्या है? आकलन का एक संकेतक है। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रयोग करने संबंधी संकेतक का आकलन करने का सबसे उपयुक्त तरीका है, यानी किसमें हम सबसे अच्छे तरीके से प्रयोग कर पाएंगे। ठीक है, चित्र पठन ऑप्शन में है। देखिए यहाँ पे ऐसा नहीं है कि हम कोई, मैंने कोई, हमने कोई ड्राइंग देखा उसको पढ़ दिया तो बहुत अच्छा प्रयोग किया हमने, ऐसा कुछ नहीं है। सृजनात्मक लेखन, ऐसा भी नहीं है कि हमने अपने दिमाग से कुछ अच्छा लिख दिया तो हमने कुछ प्रयोग किया, नहीं। निदर्शन प्रदर्शन, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पे देखिए ऑप्शन डी में है हस्तपरक गतिविधि, यानी हम अपने हाथ से जो बनाएंगे, जब हम कोई चीज़ अपने हाथ से बनाएंगे तो एक प्रकार का प्रयोग हुआ ना, हम देखेंगे वो सही है कि नहीं, जो चीज़ हम बना रहे हैं वो सही जगह फिट हो रहा है, है कि नहीं। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन डी बिल्कुल सही होगा। आगे चलिए पांचवा सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा एक पर्यावरण अध्ययन के संबंध में सच नहीं है। फिर से हमारा यहाँ पे देखिए नहीं बोला गया है, ठीक है, तो हमें ध्यान से पढ़ना होगा। ऑप्शन देखिए, पर्यावरण अध्ययन बाल केंद्रित अध्ययन है, ये तो सही है ना, हमें सही, हमें सही नहीं चुनना है, गलत चुनना है। क्यों? क्योंकि ऑप्शन ही नेगेटिव है, तो ऑप्शन में नेगेटिव है तो हमें आंसर में भी नेगेटिव चुनना होगा। ए नंबर हमारा पॉजिटिव है। बी देखिए, पर्यावरण अध्ययन बच्चों को अपने परिवेश को खोजने का अवसर देता है, सही है ना। पर्यावरण अध्ययन में बोला गया है कि बच्चों को खोजने का अवसर दिया जाए, जितना खोजेंगे उतना अच्छे वे में सीखेंगे। आगे देखिए, पर्यावरण अध्ययन वर्णन और परिभाषा पे बल देता है। यहाँ पे देखिए ये परिभाषा और बल ऐसा कुछ भी नहीं है, ये नेगेटिव है, तो हमारा ऑप्शन सही यही होगा। बट आगे देखिए, पर्यावरण अध्ययन की प्रकृति एकीकृत है, ये तो बिल्कुल ही सही है ना। पर्यावरण में चार भी सॉरी तीन सब्जेक्ट है ना, साइंस, सोशल साइंस, ईवीएस, तो इंटीग्रेटेड सब्जेक्ट है, तो हमारा ऑप्शन यहाँ पे सी होगा। क्यों? परिभाषा पे बल, वर्णन, वर्णन करना, परिभाषा लर्न करना, ये सब नेगेटिव है, तो हमारा यहाँ पे नेगेटिव पूछा है तो ऑप्शन नंबर सी सही जवाब होगा। आगे देखिए हमारा सवाल है अगला, पर्यावरण अध्ययन में बच्चों को जोड़ने का सबसे प्रभावशाली युक्ति क्या है, यानी हम कैसे बच्चों को हमारे ईवीएस के अध्ययन से जोड़ें, सबसे प्रभावशाली युक्ति क्या है। आइए ऑप्शन देखेंगे। पहला है पाठ्य पुस्तक का पठन। ऐसा कुछ नहीं है कि हम जो हमारे सिलेबस में उसको पढ़ाएंगे तो बच्चा बहुत खुश होगा, इफेक्टिव फील करेगा, ऐसा कुछ नहीं है।
अगला ऑप्शन है शिक्षक द्वारा व्याख्यान। यहाँ पे देखिए जो व्याख्यान शब्द है ना, इसको पहले ही नेगेटिव बोला गया है। ऐसा नहीं है कि केवल टीचर व्याख्या करेगा और बच्चा पैसिव होकर व्याख्या को सुनेगा, ये भी आपका गलत हुआ। अगला है किस्से कहानियाँ या फिर कक्षा निर्देशन। ऐसा नहीं है कि आप कक्षा में डिसिप्लिन लागू करेंगे तो बच्चा बहुत खुश होगा, नहीं। लेकिन यहाँ पे जो ऑप्शन है कहानियाँ, किस्से और कहानियाँ, ये ऑप्शन हमारा सही होगा। क्यों? क्योंकि इसी के द्वारा बच्चा क्या है, बच्चों का मन लगेगा पढ़ने में। कहानी के द्वारा वो नॉलेज को और विकसित करेंगे। कोई भी चीज़ को वो कहानी के द्वारा जब सीखेंगे ना, उनके दिमाग में वो बहुत अच्छे से अच्छे या फिर अस्थायी रूप में छप जाएगा, वो कभी भूलेंगे नहीं। इसीलिए यहाँ हमारा ऑप्शन होगा थर्ड। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन में आकलन के लिए संकेतक नहीं होना चाहिए? यानी हमारा आकलन के लिए यह संकेतक नहीं होना चाहिए। निम्नलिखित में से क्या? ऑप्शन देखेंगे, सहभागिता। ये देखिए यहाँ पे क्या पूछा है, यहाँ पे फिर से नेगेटिव पूछा है, तो ध्यान रखिएगा नेगेटिव चुनना है। सहभागिता पॉजिटिव है, बच्चे अगर एक दूसरे के साथ मिलकर भाग लेकर सीखेंगे, अच्छे वे में सीखेंगे। दूसरा है याद करना। अब देखिए ये याद करना ऐसे ही नेगेटिव है, लेकिन हम आगे के ऑप्शन को देखेंगे। प्रश्न पूछना, ये भी सही है, प्रश्न पूछेंगे और अच्छे तरीके से सीखेंगे, उनका नॉलेज बढ़ेगा, जिज्ञासु भी बनेंगे वो। आगे देखिए ऑप्शन है न्याय और समानता के प्रति सरोकार, ये भी सही है ना, बच्चों न्याय के प्रति जागरूक होंगे, हर एक हर एक चीज़ में समानता खोजेंगे, कोई भी भेदभाव उनके मन में नहीं रहेगा। इस तरीका से आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि यहाँ पे ऑप्शन हमारा बी गलत है और ऑप्शन में हमारा गलत ही पूछा, इसलिए ये सही है। याद करना नेगेटिव टैग वर्ड है, नेगेटिव टैग वर्ड है, इसका कोई ये नहीं है हमारे ईवीएस में, या फिर क्यों कुछ छोटा बच्चा है ना, वो याद करके नहीं सीख पाएगा, उसको अच्छे से समझाना पड़ेगा जिससे वो अच्छे से सीख पाए।
आगे देखिए यहाँ पे है, पर्यावरण अध्ययन में कल्पना और मुद्दों को विज्ञान और सामाजिक विज्ञान विषय के रूप में नहीं रखा गया है, क्यों? यहाँ पे बोला है कि हमारे ईवीएस में विज्ञान और सामाजिक विज्ञान को अलग विषय के रूप में नहीं रखा गया है, ईवीएस के साथ ही रखा गया है, ऐसा क्यों? आइए ऑप्शन देखेंगे। पहला ऑप्शन है इस आयु वर्ग के बच्चे अपने परिवेश को समग्र रूप में देखते हैं, या फिर यह शिक्षण अधिगम की एक अच्छी युक्ति है, या यह पाठ्यक्रम के भार को कम करने के लिए है, या फिर सीबीएसई ने पर्यावरण अध्ययन के कार्यक्रम को इसी प्रकार से निर्धारित किया है। यहाँ पे ऑप्शन देखने के बाद देखिए सबसे अच्छा ऑप्शन आप ऑप्शन ए। क्यों? जो छोटे बच्चे हैं ना हमारे वन टू फाइव, वो अपने पूरे पर्यावरण को एक समग्र रूप में देखते हैं। उनका इतना एज नहीं है कि वो विज्ञान को अलग, सामाजिक विज्ञान को अलग और ईवीएस को अलग करके देख पाए, इसीलिए इसको आपस में एक साथ बनाया गया है। क्यों? बच्चे अपने पर्यावरण को समग्र रूप से देखते हैं, इसीलिए हमारे यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
अगला सवाल है हमारा, पर्यावरण अध्ययन में शिक्षक के द्वारा बच्चों को स्वयं अपने का आकलन करने का अवसर देना चाहिए। स्व आकलन क्या है? यहाँ पे हमारा सवाल है स्व आकलन क्या है। आइए ऑप्शन देखेंगे। पहला ऑप्शन है सीखने के समान आकलन, सीखने का आकलन, सीखने के लिए आकलन या फिर सी सी ई। अब यहाँ पे देखिए सी सी ई इसको हटाइए, सीखने के लिए आकलन यह आपका हो गया रचनात्मक आकलन, सीखने का आकलन योगात्मक आकलन, सीखने के समान आकलन। सीखने के समान आकलन आपका यहाँ पे सही जवाब होगा, जहाँ पे बच्चा अपना स्वयं आकलन करेगा, जितना सीखेगा स्वयं आकलन द्वारा वह वह मालूम करेगा उसने क्या सीखा क्या नहीं सीखा। यहाँ पे हमारा अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किसको पर्यावरण अध्ययन में बच्चों के आकलन में दूर करना चाहिए? ठीक है, मतलब आकलन में क्या सही नहीं है बच्चों के लिए, सवाल में यही पूछा गया है। आप सवाल को एक बार दो बार पढ़िए ताकि आपको अच्छे से मतलब क्लियर हो कि सवाल में आखिर पूछा क्या गया है। आइए ऑप्शन देखेंगे। बच्चों के सीखने का सीखने का गुणात्मक आकलन, बच्चों के उत्तरों को सही या गलत में आकलन, कक्षा फाइव के ईवीएस पाठ्य पुस्तक में प्रत्येक पाठ के अंत में दिए गए आज हमने क्या सीखा पर चर्चा या फिर आकलन में संकेतक का। यहाँ पे देखिए ऑप्शन ए में जो है बच्चों के सीखने का गुणात्मक आकलन, यह बिल्कुल सही है कि बच्चे ने क्या सीखा कितना सीखा उसका गुणात्मक आकलन किया जाए। बच्चों के उत्तरों को सही या गलत में आकलन, यहाँ पे देखिए जो है ना सही या फिर गलत, यह ठीक नहीं है। क्यों? अगर हम किसी बच्चों को डायरेक्ट बोलेंगे कि नहीं तुम गलत हो या सही नहीं है, तो ऐसा कुछ बोलना नहीं है, यह बोल दिया गया है पहले ही। आगे देखिए जो यहाँ पे बोला गया है कि आज हमने क्या सीखा पे चर्चा, ये पॉजिटिव है, ये बिल्कुल सही है, डिस्कस करेंगे तो उनका और अच्छे से आकलन हो पाएगा। और संकेतक का उपयोग ये भी सही है, बट यहाँ पे जो बोला गया है सही या गलत में आकलन, ऐसा नहीं करना है, यह जो है नेगेटिव है। बच्चों को हमेशा मोटिवेट करना है, उनको बोलना नहीं है कि आ, नहीं ये गलत है या फिर तुम रॉन्ग हो, ठीक है। बच्चों को पर्यावरण अध्ययन को सीखने के लिए खोजने के द्वारा पर्याप्त समय दिया जाता है। यह इंगित करता है कि यानी बच्चों को हमारा पर्यावरण अध्ययन में सीखने के लिए खोज को बहुत अधिक मतलब प्रोत्साहित किया गया है, समय दिया गया है। ऐसा क्यों? आइए ऑप्शन देखेंगे। पर्यावरण अध्ययन शिक्षक केंद्रित है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। पर्यावरण अध्ययन याद करके सिखाया जाता है, ऐसा भी नहीं है ना कि आपको याद करके सिखाया जाएगा। आगे है सूचनाओं के द्वारा सिखाया जाता है, ऐसा नहीं है कि कोई हमें कुछ सूचना देगा तो बच्चे सीखेंगे। अगला है पर्यावरण अध्ययन बाल केंद्रित है। यहाँ पे देखिए ऑप्शन डी सही होगा। हम सभी को मालूम है कि जो है आज का जो है शिक्षक है, सॉरी शिक्षा है, वह बाल केंद्रित है, उसके सेंटर में बालक है।
उसके जो मतलब सेंटर में है बालक है, बालक ही सब कुछ है, बालक खुश मतलब सब खुश। अगर बालक फेल हुआ, बालक फेल नहीं हुआ, आपका सिलेबस, आपका पाठ्यक्रम फेल हुआ है, आपके टीचर फेल हुए हैं। इसीलिए बच्चों को खोजने का पर्याप्त समय अवसर दिया गया है। हमारा अगला सवाल है, निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन के लिए एक शिक्षक के लिए वांछनीय गतिविधि है? यहाँ पे आप देखिए, वांछनीय को देख के आप थोड़ा भी कंफ्यूज नहीं होना। वांछनीय का मतलब यहाँ पे ज़रूरी, मतलब क्या एक टीचर के लिए ज़रूरी एक्टिविटी है ईवीएस के, सॉरी ईवीएस को पढ़ाने के लिए। आइए ऑप्शन देखेंगे, केवल पाठ्य पुस्तक पे आश्रित रहना। देखिए सबसे पहला जहाँ आपको केवल दिखे वैसे ही गलत हुआ, बट फिर भी हम आगे देखेंगे। विभिन्न कक्षाओं में बहुसांस्कृतिक क्षेत्रों को संबोधित करना, विभिन्न कक्षाओं में बहुसांस्कृतिक क्षेत्रों को संबोधित करना। अगला ऑप्शन है पर्यावरण अध्ययन की अवधारणाओं से संबंधित महत्वपूर्ण सूचनाओं को बच्चों को देने के लिए प्रेरित करना। क्या आवश्यक है? वह पाठ्य पुस्तक पे केवल निर्भर नहीं रहेगा, और या फिर वह क्या बोलेंगे, बच्चों को कोई महत्वपूर्ण सूचना देना। यहाँ पे सूचना जहाँ दिखे ऐसे ही आपको ये बच्चों को सूचना नहीं देना है, उन्हें करके सीखने का अवसर देना है। और क्या बोला है, रेखीय आयोजन। ऐसा कुछ नहीं है कि आपको बस हर चीज़ का रेखीय आयोजन करना है, स्पाइरल आयोजन करना है, ठीक है। ऐसा नहीं कि बस आपने एक सीधा लाइन में हर एक सिलेबस को सजा दिया, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन बी सही होगा, विभिन्न कक्षाओं में बहुसांस्कृतिक क्षेत्रों को संबोधित करना। यह एक टीचर के लिए बहुत ही ज़रूरी है। क्यों? एक क्लास में अलग-अलग जगह से लोग आए हुए हैं, उनका कल्चर अलग है, तो वह सब कल्चर को एक साथ लेकर चले, यह एक टीचर के लिए बहुत ज़रूरी है, वह भेदभाव ना करे। लिखित सीखने के कौन से सिद्धांत का पर्यावरण अध्ययन में अनुसरण होता है, यानी हम किस सिद्धांत के द्वारा सीखते हैं। देखिए सबसे पहले यहाँ पे ज्ञात से अज्ञात, वैश्विक से स्थानीय, अमूर्त से मूर्त, अज्ञात से ज्ञात। यहाँ पे देखिए अज्ञात से ज्ञात, जो हमें नहीं मालूम उसके बाद वहाँ जाना जो हमें मालूम है, ऐसा नहीं है। अमूर्त से मूर्त, ऐसा नहीं है कि अमूर्त जो चीज़ें हम नहीं देख सकेंगे वहाँ से शुरू करेंगे और वहाँ पहुँचेंगे जो हमें दिखाई दे रही है, ऐसा भी नहीं है। ये दोनों गलत। और हमें देखिए कोई भी चीज़ ना लोकल मतलब आसपास से शुरू करना चाहिए, विश्व से नहीं, ये भी गलत है। हमारा सही जवाब होगा ज्ञात से अज्ञात, यानी हम जो जान रहे हैं उसको बेस बना के वह जानना जो हमें नहीं मालूम है। तो यहाँ पे हमारा जवाब होगा option B, sorry option A. प्राथमिक स्तर की अच्छी ईवीएस पाठ्यचर्या में होना चाहिए, मतलब प्राइमरी लेवल की ईवीएस में के सिलेबस में मतलब कंटेंट में क्या होना चाहिए। आइए ऑप्शन देखेंगे। पाठ के अंत में अधिक अभ्यास वाले प्रश्न शामिल करना। देखिए अधिक अभ्यास वाले प्रश्न शामिल करना ऐसा कोई ये कुछ नहीं है कि जितना बच्चे अधिक अभ्यास करेंगे, अभ्यास यहाँ पे एक नेगेटिव टैग लाइन है, ठीक है।
आगे देखिए, अपने आसपास को खोजने का अवसर प्रदान करना, यह बहुत सही है, बट हम आगे के ऑप्शन को देखेंगे। संकल्पना की व्याख्या पे अधिक एकाग्रता, व्याख्या ऐसे ही नेगेटिव है, ऐसा नहीं है कि बस कोई व्याख्या कर दे बच्चे सुन ले, नहीं। पदों की यथार्थ की परिभाषा पे अधिक बल देना, परिभाषा भी गलत है, बल ये सब नेगेटिव है। यहाँ पे सबसे अच्छा ऑप्शन है ऑप्शन, ऑप्शन बी, अपने आसपास को खोजने का अवसर प्रदान करना। यह जो है हमारे ईवीएस के पाठ्यक्रम में होना चाहिए। आइए आज का हमारा आखिरी सवाल है, पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में प्रयुक्त भाषा, यानी हमारे ईवीएस के बुक में जो लैंग्वेज है वह कैसी होनी चाहिए। ऑप्शन ए है परिभाषा पे बल देते हुए औपचारिक बनाई जानी चाहिए, तकनीकी और औपचारिक होनी चाहिए, या बच्चे की दिन प्रतिदिन की भाषा से जुड़ी होनी चाहिए, रूखी और बच्चों के द्वारा समझने में कठिन होनी चाहिए। यह देखिए, रूखी और बच्चों के द्वारा समझने में कठिन होनी चाहिए, कोई ऐसा बुक का लैंग्वेज होना चाहिए नहीं ना, तो ये गलत। बच्चे के दिन प्रतिदिन की भाषा से जुड़ी होनी चाहिए, यह हमारा सही जवाब है। क्यों? अगर बुक का लैंग्वेज बच्चों के डेली बोलचाल की भाषा से जुड़ी रहेगी ना, बच्चे बहुत जल्दी आराम से सीखेंगे। बाकी दोनों ऑप्शन गलत है, परिभाषा औपचारिक नहीं, तकनीकी लैंग्वेज नहीं होना चाहिए।